हेलो दोस्तों, नमस्कार। तो आज की हमारी इस हेल्पफुल video में आप लोगों का बहुत स्वागत है। इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने वाला हूं कि जो ahuja का DMX 44 है तो इसके बारे में इसकी setting कैसे करना है, क्योंकि आप बहुत से डिले इफेक्ट प्रोसेसर लगाते हैं लेकिन उसमें आपको क्वालिटी नहीं मिलती है और आप कैसी भी setting कर लेते हैं। तो ये मैं आपको बता रहा हूँ कि जो इको की setting है, जो इस सेक्शन की setting है, ये वाले सेक्शन की, इसकी setting ही तीनों को वॉल्यूम को कंट्रोल में रखना होगा और सही ढंग से setting करनी होगी, तभी आपको क्वालिटी बहुत अच्छी मिल पाएगी। तो आप कैसी भी setting कर लीजिए, यदि आपकी ये setting सही नहीं है तीनों वॉल्यूम की इसकी, तो आपका डिस्टॉर्शन साउंड में सुनाई देगा, आपको साउंड क्वालिटी सही नहीं मिलेगी। तो मैं आपको ये भी बताऊंगा कि इसकी setting आपको कहाँ पे कैसी रखनी है। इसके बाद में चलते हैं एम्पलीफायर पे। तो एम्पलीफायर मास्टर को कहाँ रखना है, इसके बेस ट्रेबल को कहाँ रखना है, इसमें आप यदि ऑक्स वन में लगाए तो ऑक्स वन को आपको कहाँ रखना है, इस सारी चीज़ें मैं डिटेल में आपको बताऊंगा। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। और कहाँ पे मैंने अभी इसका ऑक्स वन में यूज कर रहा हूँ एम्पलीफायर का, तो ऑक्स वन की यूज के हिसाब से बताऊंगा। वो जो भाई नए हैं, जो भी sound service का काम शुरू कर ही रहे हैं, तो उनके लिए मैं एक चीज़ बता दूं कि आप लाइन इनका यूज कीजिए, लाइन में आपको ज़्यादा setting की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और बहुत अच्छी आपको क्वालिटी भी मिलेगी और आपको बहुत ही शानदार साउंड सुनाई देगा। तो लाइन में थोड़ी आवाज़ कम आती है और जो हमारा एम्पली का जो बेस और ट्रेबल होता है, ये दोनों वॉल्यूम होते हैं हमारे, तो ये हमारे काम नहीं करते हैं, इसलिए आप यहाँ से कुछ setting करने की ज़रूरत नहीं है। इंटरनली ही setting, बेस, ट्रेबल सब कुछ फिक्स आएगा। यदि आप लाइन में इनमें यूज करते हैं तो जितना बेस ट्रेबल चाहिए होगा वो ऑटोमेटिक ही उससे निकलेगा, तो कोई दिक्कत आपको बेस ट्रेबल की नहीं होगी। और यदि आप ऑक्स वन या ऑक्स टू में यूज करते हैं तो इसमें आपको बेस ट्रेबल सेट करना पड़ेगा। तो मैं आपको ऑक्स वन के हिसाब से ही आज बताने वाला हूँ, इसका आपको ध्यान रखना है। तो जो हमारा एम ये है, तो इसमें देख लीजिए मैंने एक माइक को कनेक्ट किया हुआ है। मैंने कनेक्शन पीछे कैसे रखे हुए हैं मैं वो आपको video में बताता हूँ कि जो मैंने पीछे कनेक्शन रखा हुआ है, तो पीछे यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे सबसे पहले आपको ये देखना है, यहाँ तो यहाँ ये आपको दिख, दिखा रहा हूँ मैं, ये जो लीडर हमारी लगी है लाइन आउट में, तो यहाँ पे लाइन आउट, यहाँ पे देखिए तीन लिखा है, यहाँ पे ऑक्स लिखा है, यहाँ से हम कोई भी इनपुट इसको दे सकते हैं और इससे इनपुट ले सकते हैं। आउट का मतलब होता है इससे ले सकते हैं। और ये लिखा है प्री एम्प आउट, तो जो इससे आवाज़ निकलेगी तो यहाँ से आप रिकॉर्डिंग वगैरह करना चाहते तो यहाँ पे आप रिकॉर्डिंग डायरेक्ट इससे लेके आप रिकॉर्डिंग भी कर सकते हैं। कैमरा वगैरह को यहाँ पे आप जैक के माध्यम से इनपुट करके यहाँ से रिकॉर्डिंग के लिए भी ले सकते हैं। इसी प्रकार का वॉल्यूम एक हमारे एम्पली में भी होता है। देख लीजिए यहाँ पे लिखा होगा प्री एम्प आउट यहाँ पे, तो यहाँ से भी आप रिकॉर्डिंग के लिए ले सकते हैं। तो यहाँ से आपको अच्छी रिकॉर्डिंग मिलेगी, बढ़िया रिकॉर्डिंग आएगी, तो यहाँ से आप रिकॉर्डिंग भी कर सकते हैं। तो इसके बाद में आप चलते हैं अपने टॉपिक पे, जिसके लिए मैंने ये वीडियो बनाया है।
तो ये अब मैं आपको इसका आगे का पोर्शन दिखाता हूँ। मैंने इसको लाइन इन में यूज, लाइन इन में इसको लगा दिया है। तो यहाँ से हमने DMX 44 का ये केबल लेके, ये वाली केबल लेके और इसको, तो इसमें देखिए मैंने जो आउटपुट केबल लगाया हुआ है ये यहाँ से, यहाँ से आउट लेके मैंने DMX 44 से आउट लेके और एम्पलीफायर के ऑक्स वन में यहाँ पे लगा दिया है। तो ऑक्स वन में आपको मैंने लगा दिया है, आप देख लेंगे इसको अच्छे ध्यान से। तो अब हमें क्या करना है, ऑक्स वन के वॉल्यूम को हमको यहाँ से खोलना है। तो ऑक्स वन के वॉल्यूम को आप 60% या 70% यहाँ तक वॉल्यूम देख लीजिए, तो यहाँ तक आपको लगभग ये वॉल्यूम खोल देना है। तो देख लीजिए अच्छे ध्यान से पास से, तो यहाँ जो मैंने यहाँ तक इसको वॉल्यूम को रख दिया है, तो यहाँ तक रख देंगे। अब सेवन तक यानी सिक्स से लेके एट तक आप इसको जा सकते हैं। आपको जितनी ज़रूरत पड़ती है तो सिक्स पे रखेंगे, सेवन पे, एट तक भी यहाँ तक जा सकते हैं। एट से आगे आपको इसको नहीं करना है, ठीक है। इसके बाद आते हैं हम इसके वॉल्यूम पे। इस पर देख लीजिए DMX 44 का जो मास्टर वॉल्यूम है इसको आपको कहाँ तक रखना है, इसको आप DMX 44 के वॉल्यूम को भी सिक्स से एट तक इसको भी रख सकते हैं, लेकिन सिक्स से आप शुरू करेंगे और जहाँ तक आपको अच्छा लगता है कि यहाँ तक ठीक है, तो यहाँ पे हम जो यहाँ पर वाइट मार्क ये दिखाई देता है, या सिक्स से लेके एट तक के बीच में इसको चलाएंगे। सिक्स से शुरू करेंगे, यदि आपको आवाज़ कम लगती है तो सेवन करेंगे, थोड़ा आगे करेंगे, थोड़ा आगे करेंगे, यानी एट तक जा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। इसके बाद में जो हमारा माइक लगा हुआ है, जो माइक जिसमें मैंने माइक एक लाइन में देखिए यहाँ पे, यहाँ पे ये लाइन माइक वन में यहाँ पे मैंने माइक को लगाया हुआ है, माइक टू है, माइक थ्री है, माइक फोर है। तो यहाँ पे हम चार माइक यूज कर सकते हैं। मैंने अभी माइक एक पे लगाया हुआ है, तो माइक एक का वॉल्यूम है ये। यदि आप एक चला रहे हैं तो एक को खोलना है, दो को खोलने की आपको ज़रूरत नहीं है, ना तीन को ना चार को, इससे कुछ नहीं होगा। ये माइकों के वॉल्यूम है, इनको यदि माइक यूज करते हैं तो खोलें, नहीं तो इसको कोई खोलने की ज़रूरत इसको नहीं पड़ेगी आपको। तो ये वॉल्यूम जो आपके हैं ये इसी टाइप से आपके बंद रहेंगे। आपको सिर्फ खोलना है ये वॉल्यूम, क्योंकि अब हम माइक एक का यूज़ कर रहे हैं, माइक एक का यूज़ कर रहे हैं तो हम माइक एक को खोलेंगे। वो इसको भी हम कहाँ तक खोलेंगे, इसको सिक्स सेवन से आगे नहीं जाना है, इसको सेवन से आगे नहीं ले जाना है, नहीं तो इसमें भी आपका डिस्टॉर्टेड साउंड सुनाई देगा। तो यहाँ सिक्स सेवन तक आप इसको बढ़ा सकते हैं, चला सकते हैं, तो अच्छी आवाज़ आपको सुनने को मिलेगी। इसके बाद देख ले लेते हैं इसका मुख्य सेक्शन, जिस पे हमारा पूरा sound service डिपेंड होता है कि यहाँ से हमारी जो आवाज़ है वो डिस्टॉर्टेड साउंड हमको सुनाई देता है। तो सबसे पहले ये हमारा बॉल जो स्विच है, ये रेंज वाला स्विच, तो इसको हम बीच में रखेंगे। इसको हमने बीच में कर दिया है। बीच के हिसाब से इन वॉल्यूम की setting कैसी होगी मैं आपको दिखा रहा हूँ नज़दीक से। आप यहाँ से यहाँ इसको रख सकते हैं, यहाँ से यहाँ इतना रखेंगे आप तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। यहाँ रखना है आपको, यानी डिले को रखना है आपको। यहाँ पर वाइट मार्क आपको दिखाई दे रहा होगा, ये वाइट मार्क के हिसाब से देखना है आपको, तो यहाँ कर देना है वाइट मार्क। तो सभी वाइट मार्क के हिसाब से चलेंगे। यहाँ इस वॉल्यूम को देख लीजिए, ये सिक्स पे है राइट, इसको आपको सिक्स पे रखना है। रिपीट को आपको सिक्स पे रखना है, क्योंकि जब बाहर आप कहीं साउंड चलाते हैं तो आपको डिस्टॉर्शन साउंड में सुनाई देगा।
और जैसे घर में आप रख के चेक करेंगे तब आपको आवाज़ कहीं पे भी लगेगी कि बहुत अच्छा बोल रहा है, लेकिन आप जैसे ही बाहर कहीं चलाने जाएंगे, कहीं प्रोग्राम करेंगे तो आपका इको गायब हो जाएगा, आपको इको सुनाई भी नहीं देगा। तो इस तरह से इको गायब आपका नहीं होना चाहिए। तो आपको इस हिसाब से आप ये बिल्कुल ओपन प्लेस में जैसे इसको बजाएंगे तब भी आपका यहाँ से इको गायब नहीं होगा। तो इसको सिक्स में रखेंगे और इसको आपको फाइव और सिक्स के बीच रखना है, इसको सिक्स पे नहीं रखना है। यानी ये, ये हमारा मान लीजिए ये फाइव है और ये हमारा सिक्स है, तो फाइव और सिक्स के बीच में इस वॉल्यूम को हमको यहाँ पे ये वाइट माइक आपको दिख रहा है, तो ये वाइट माइक फाइव सिक्स के बीच में हमारा होना चाहिए। तो इस तरह से इसको सेट कर लेते हैं। इसके बाद अब आते हैं हम एम्पली के बेस और ट्रेबल पे। तो एम्पली का जो बेस है हमारा कहाँ होना चाहिए, यदि हम इस पे स्पीकर, इस चीज़ को ध्यान से सुनना, यदि आप इस पे स्पीकर चलाते हैं, ये पॉइंट बहुत ही इम्पोर्टेंट है क्योंकि इससे आपका हॉर्न भी कट सकता है, स्पीकर भी कट सकता है, यदि इन चीज़ों को आपने ध्यान नहीं दिया तो। तो ये तीन चीज़ें यहाँ पे हैं, ये स्विच और ये और ये, तो इसका भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। और इन चीज़ों को जिसने सही सेट नहीं कर पाया तो आपका हॉर्न ड्राइवर ख़राब हो जाएगा, जल जाएगा और आपका स्पीकर भी जल सकता है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि सबसे पहले जो हमारा बेस है, यदि आप इसमें स्पीकर लगाए हुए हैं तो आप थ्री और फोर के बीच में आप वॉल्यूम को इसको रखिए। वाइट मार्क आपको दिखाई दे रहा है, थ्री और फोर यहाँ पे आपको रखना पड़ेगा, ये बहुत ही ज़रूरी है। तो यहाँ पे रख लेंगे। इसके बाद में जो हमारा ट्रेबल है, ट्रेबल हम सिक्स पे, यानी यहाँ तक ये फाइव मान लीजिए, यहाँ पे प्लस टू यहाँ पे हम रख देंगे, यानी टू तक यहाँ तक रख देंगे। वाइट मार्क जो दिख रहा है टू तक जाएगा तो आपकी बहुत ही साउंड क्लियरिटी आपको सुनाई देगी। यदि आपको इस पर केवल हॉर्न चला रहे हैं तो आप यहाँ पर टू से भी आगे इसको कर सकते हैं। तो यहाँ तक आप यानी फोर प्लस फोर पे भी जा सकते हैं यहाँ तक। तो आप ये बाहर स्पीकर लगी हुई क्योंकि इससे बिसल का कोई ख़तरा आपको नहीं रहेगा, साउंड क्लियरिटी आपको मिलेगी। और केवल हॉर्न ही चला रहे हैं तो आपको बेस वॉल्यूम को कट कर देना है, थोड़ा सा खोलना है, क्योंकि आप यदि थोड़ा नहीं खोलेंगे तो आपके जो हॉर्न है उसमें भी पतली पतली सी एकदम से आवाज़ आएगी और वो आवाज़ हमारी बुलंद आवाज़ नहीं आएगी, वो वो उसमें हमारा जो साउंड क्वालिटी है वो अच्छी नहीं लगेगी। तो हल्का सा वॉल्यूम इसका बेस का इसमें देना है, थोड़ा सा एक नंबर तक वॉल्यूम दे दीजिए बस। इसमें एक नंबर तक वॉल्यूम देंगे तो इससे आपका हॉर्न ड्राइवर नहीं कटेगा, आप इससे बिल्कुल टेंशन फ्री रहें। और आवाज़ जो थोड़ी मोटी भी उसमें आएगी और पतली भी आएगी तो दोनों आवाज़ अच्छी लगती है। एकदम से बेस कट कर देंगे तो आपकी पतली आवाज़ आएगी, तो उससे हमारी आवाज़ में मज़ा नहीं आता है। तो इसलिए थोड़ा इसको बेस देना ज़रूरी होता है, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि आपका जो ड्राइवर है इससे कट जाएगा। तो पूरा बेस नहीं कट करना है आपको, हल्का सा बेस एक नंबर तक इसमें बेस देना है। तो इसमें हल्का सा बेस दे देंगे तो इसमें आपकी बहुत मीठी आवाज़ लगेगी। यहाँ से ट्रेबल दे देंगे इतना और यहाँ से थोड़ा बेस दे देंगे तो बहुत ही मीठी आवाज़ यहाँ से हमारी निकलेगी। और यदि आप इस पर एक चीज़ अब ध्यान से सुनेंगे, इस पर यदि आप हॉर्न चला रहे हैं और बॉक्स भी चला रहे हैं, एक साइड आपने बॉक्स लगा रखा है एक और एक साइड आपने हॉर्न लगा रखे हैं, तब जब दोनों चीज़ें चलाते हैं तो आपको अपने, क्योंकि आप जब बॉक्स लगाया हुआ है तो अब आपको बेस भी देना पड़ेगा, नहीं तो बॉक्स का क्या मतलब, बॉक्स बॉक्स की जो आवाज़ है वो हॉर्न जैसी आएगी, इसलिए आपको अब यहाँ से बेस देना है। तो थ्री फोर तक आप बेस थ्री और फोर के बीच में यहाँ पर बेस दे देंगे, इससे आगे आपको बेस नहीं देना है, नहीं तो आपका हॉर्न ड्राइवर कट जाएगा। दूसरी सावधानी इसमें क्या रखनी है कि हमको जो ये वॉल्यूम है, ये ऊपर होता है हॉर्न और नीचे होता है इसका बॉक्स, तो बॉक्स पे इसको नहीं रखना है। फिर जब हम दोनों चीज़ें चला रहे होते हैं, यानी हॉर्न भी इसी एम्पलीफायर पे चल रहा है और इसी पे एक बॉक्स भी चल रहा है, तब इसको हम हॉर्न की साइड यानी ऊपर रखेंगे। हॉर्न की साइड जब हॉर्न की साइड रखेंगे तो यहाँ की लो फ्रिक्वेंसी कट हो जाएगी, लो फ्रिक्वेंसी कट हो जाएगी और उतनी फ्रिक्वेंसी जाएगी जो हमारे हॉर्न को नुकसान नहीं करेगी। और इसके साथ में जो हमारा बॉक्स लगा हुआ है उसमें भी आपको बेस मिलता रहेगा। यदि बेस की ज़रूरत पड़ती है थोड़ा इससे और बढ़ा देंगे, लेकिन इसमें उतनी फ्रिक्वेंसी नहीं जाएगी जो हमारे हॉर्न को जला सकती है। तो इसलिए ज़्यादा नहीं बढ़ाना है इसको, फोर से आगे तो कभी करनी नहीं है, फोर तक आप ले जाएंगे, थ्री पे रखेंगे तो फिर फोर पे पहुंच जाएंगे, इतना कर लेंगे तब भी आपका जो हॉर्न है नहीं कटेगा। और जो हॉर्न से फटी आवाज़ आने लगती है वो भी आपकी फटी आवाज़ फिर नहीं आएगी यदि आप इसको हॉर्न पे रखते हैं तब, नहीं तो जैसी ढोलक वगैरह बजेगा तो यहाँ से फटी आवाज़ आपका निकालने लगेगा। इसलिए इसको स्विच को जब दोनों चीज़ें चला रहे होते हैं तब हमको इसको कहाँ पे रखना है, हॉर्न वाले इस पर रखना है। तो ये सेक्शन बहुत ही महत्वपूर्ण होता है, नहीं तो आपने सुना होगा कि बहुत ही फटी आवाज़ हमारी हॉर्न से निकल रही होती है। स्पीकर की आवाज़ तो हमको अंदर अच्छी लगती है, लेकिन बाहर जो हॉर्न लगे होते हैं उसकी फटी आवाज़ निकलती है, तब वो बहुत ही ख़राब लगती है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, ये बहुत ही मेन होता है जब एक ही एम्पलीफायर का यूज़ कर रहे होते हैं तब। और बाकी तो अगर आप इस पर हॉर्न यूज़ कर रहे हैं या स्पीकर यूज़ कर रहे हैं तब अकेला अकेला यूज़ कर रहे हैं तब कोई दिक्कत वाली बात नहीं होती है। तो इस पर हम एक 200 वाट का स्पीकर लगा के वो दो हॉर्न लगा के चला सकते हैं, बहुत ही शानदार क्वालिटी आपको इसमें मिलती है। तो इस तरह से आपने इसकी setting को अच्छे से समझ लिया होगा। आशा है कि आपको इससे बहुत ही हेल्प मिली होगी। और जिन भाइयों ने अभी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए गुड बाय, थैंक यू.